शीतला सस्टी वर्त विधी माशीतला का पर्व किसी ने किसी रूप में देश के हर कोने में होता है कोई माख शुकल पक्ष की सस्टी को, कोई वेशाख क्रिशन पक्ष की अस्टमी को तो कोई चैतर के क्रिशन पक्ष की सब्तमी या अस्टमी को मनाते हैं शीतला माता हर्त रहके तापों का नाश करती है और अपने भक्तों के तन मन को शीतल करती है इस वर्थ को माग महा में क्रिशन पक्ष की सस्टी को किया जाता है इस वर्थ को करने से आयू थो तो संतान कामना का फल मिलता है कई स्थानों पर इस दिन कुत्ते कोटी का लगा कर पूजने का और पकवान खिलाने का रिवाज भी है कथा में माता शीतला के वर्त की विधी का जैसा उले खाया है उसके अनुसार सीतला सस्टी के दिन स्नान ध्यान करके शीतला माता की पूजा करने चाहिए इस दिन जो इस्त्रिया वर्त रखती है उन्हें गरम पानी से स्नान नहीं करना चाहिए और ना ही गरम भोजन करना चाहिए शीतला माता के वर्त के दिन थंडे पानी से स्नान करना चाहिए थंडा भोजन करना चाहिए उत्तर भारत के कई हिस्सों में इसे बसोरा या बसोरा भी कहते हैं इसे बसोरा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दिन लोग रात में बना बासी खाना पूरे दिन खाते हैं हिंदू वर्तों में केवल शीतला सस्टी का वर्त ही ऐसा है जिसने बासी भोजन किया जाता है इसका वस्त्रित उल्लेक पुरानों में मिलता है शीतला माता का मंदिर वट विक्ष के समीब ही होता है शीतला माता के पूजन के बाद वट का पूजन भी किया जाता है सीतला सस्टी के दिन लोग चूला नहीं जलाते बलकि चूले की पूजा करते हैं इस दिन भगवान को भी रात में बना बासी खाना प्रसाद रूप में अर्पन किया जाता है इस तिथी को घर के दर्वाजे, खिडकियों एवं चूले को दही, चावल और बेशन से बनी हुई बड़ी मिलाकर भेट किया जाता है बंगाल राजे में इसका जादा महत्व माना गया है इस दिन शीतला माता का पूजन शोड़ोफ चार से करने पर पापो का शमन होता है इस तिथी को वर्थ करने से जहां तन्मन शीतल रहता है, वहीं चैचक से आप मुक्त हैते हैं शीतला सस्टी के दिन देश के कई भागों में मिट्टी पानी का खेल उसी परकार खेला जाता है जैसे होली में रंगों से शीतला सस्टी वर्थ कथा ऐसी प्राचिर मानेता है कि जिस घर की महिलाए शुद्मन से इस वर्थ को करती है उस परिवार को शीतला देवी दंधान्य से पूरन कर प्राकतिक विबदाओं से दूर रखती है कथा के अनुसार एक सावकार था जिसके साथ पुत्र थे सावकार ने समय के अनुसार साथो पुत्रों की शादी कर दी प्रन्तु कई वर्ष बीत जाने के बाद भी साथो पुत्रों में से किसी के घर संतान का जनम नहीं हुआ पुत्र वध्वों की सुनी गोत को देखकर सावकार की पत्नी बहुत दुखी रहती थी एक दिन एक व्रिद इस्त्री सावकार की घर से गुजर रही थी और सावकार की पत्नी को दुखी देखकर उसने दुख का कारण पूछा सावकार की पत्नी ने उस व्रिद इस्त्री को अपने मन की बाद बताई इस पर उस वृदिस्त्री ने कहा कि आप अपने सातों पुत्र वधुओं के साथ मिलकर शीतला माता का वर्थ और पूजन कीजिए इस से माता शीतला प्रसन हो जाएगी और आपकी सातों पुत्र वधुओं की गोधरी हो जाएगी सावकार की पतनी जब माग मास की शुकल पख्ष की शस्चितिती को अपनी सातों पहुओं के साथ मिलकर उस फृदा के बताएव धान के अनुसार माता शीतला का वर्थ किया माताशीतला की किर्पय से सातों बहुए गर्वती हुई और समय आने पर सभी के सुन्दर पुत्र हुए समय का चकर चलता रहा और माख शुकल सस्चिति थी आई लेकिन किसी को माताशीतला के वर्थ का ध्यान नहीं आया इस दिन सास और बहुए ने गरम पानी से स्नान किया और गर्मा गरम भोजन किया माताशीतला इससे कुपित हो गई और सावकार की पत्नी के स्वपन में आकर बोली कि तुमने मेरे वर्थ का पालन नहीं किया है इसलिए तुम्हारे पती का सरस्वर्गवास हो गया है स्वपन देखकर सावकार की पत्नी पागल हो गई और भटकते भटकते घने वन में चली गई वन में जाकर सावकार की पत्नी ने देखा कि जिस वृधा ने उसे शीतला माता का वर्थ करने के लिए कहा था वे अगनी में जल रही है उसे देखकर सावकार की पत्नी चंक पड़ी और उसे एहसास हो गया की है शीतला माता है अपनी भूल के लिए वैं माता से विंती करने लगी माता ने तब उसे कहा कि तुम मेरे शरीर पर दही का लेपन करो इससे तुम्हारे पे जो दैविक ताफ है वैस माप्त हो जाएगा सावकार की पत्नी ने उस तब शीतला माता के शरीर पर दही का लेपन किया इससे उसका पागलपन ठीक हो गया वैसावकार के प्रान भी लोटाए शीतला सस्टी महात्यम माक शुकल शस्टी तिथी का वर्थ शीतला माता के नाम से किया जाता है इस वर्थ का पालन आम तोर पर महिलाए करती है शीतला माता के वर्थ का महात्यम है कि जो भी वर्थ रखकर इसकी पूजा करता है वै दैहिक और दैविक ताप से मुक्त हो जाता है यह वर्थ पुत्र पर्धान करने वाला एवं सो भाग्य देने वाला है पुत्र की प्राप्ती रखने वाली महिलाओं के लिए यह वर्थ उत्तम कहा गया है शीतला माता की आरती ओम जैशीत लामाता मैया जैशीत लामाता आदी जोती महरानी सब फल की दाता ओम जैशीत लामाता रतन सिहासन शोबित श्वेत छत्र भाता मैया श्वेत छत्र भाता रीदी सीदी चवर डोलावे जगमग छविछाता ओम जैशीत लामाता विष्णू से वठ्था वे से वेशिवधाता मैया से वेशिवधाता वेद पुरान वरनत पार नहीं पाता ओम जैशीत लामाता इंद्र मिदंग बजावत चंद्र विनाहाता मैया चंद्र विनाहाता सूरज ताल बजावे सूरज ताल बजावे नारद मुनिगाता ओम जैशीत लामाता घंटा शंड शैनाई बाजे मन भाता मैया भाजे मन भाता करे भक्त जन आरती करे भक्त जन आरती लखी लखी हरशाता ओम जैशीत लामाता ब्रह्म रूप वर्दानी तू ही तिन काल ग्याता मैया तू ही तिन काल ग्याता भक्तन को सुख देती मातू पिता भ्राता ओम जैशीत लामाता जो जन ध्यान लगावे प्रेम शक्ति पाता मैया प्रेम शक्ति लामाता सकल मनोरत पावे भवनिदितर जाता ओम जैशीत लामाता रोगो से जो पीडट कोई शरन तेरी आता कोडी पावे निर्मल कोडी पावे निर्वल काया अंधनेत्र पाता ओम जैशीत लामाता बांज पुत्र को पावे द्रिद कट जाता मैया द्रिद कट जाता ता को भजे जो नाही ता को भजे जो नाही सिरधुनी पच्छताता ओम जैशीत लामाता शीतल करती जन की तू ही है जगत्राता मैया तू ही है जगत्राता उपती वाला बिनाशन उपती बाला बिनाशन तू सब की माता ओम जैशीत लामाता दास नारायन कर जोरी माता मैया कर जोरी माता भक्ति आपनी दीजे और नै कुछ माता ओम जैशीत लामाता आदी जोती मारानी आदी जोती मारानी सब फल की दाता ओम जैशीत लामाता